दोस्तों नमस्कार। आज मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ एंटीबायोटिक क्या होती है और इसका प्रयोग कैसे करना चाहिए, इसके बारे में प्राइमरी स्तर पर, बहुत थोड़ी सी प्राइमरी स्तर पर और संक्षिप्त में इसे समझने की कोशिश करें, क्योंकि यह किसी भी पशु के इलाज का मुख्य भाग होता है। तो एंटीबायोटिक होती क्या है? एंटीबायोटिक मतलब होता है किसी के अगेंस्ट, यानी जो जीवाणु है, ध्यान रखना विषाणु नहीं, विषाणु तो कोरोना वायरस है जो आजकल चल रहा है, वो विषाणु है, बात हो रही जीवाणु की। एंटीबायोटिक एक केमिकल सब्सटेंट होता है जो जीवाणु को मारता है। है जीवाणु क्या करते हैं? बुखार करते हैं, जीवाणु फोड़े फुंसी बनाते हैं, जीवाणु निमोनिया बनाते हैं। हैं एक बीमारी होती है गल घोंटू की, वो भी जीवाणु से होती है, ठीक है। खुरपके मुंहपके की विषाणु की है, वो बात बताऊंगा मैं, ठीक है। अब जीवाणु क्या क्या बीमारी करता है? निमोनिया करता है, है गल घोंटू करता है और फोड़े फुंसियाँ करता है, और 90% जीवाणु थनैला रोग करता है। नब्बे से अस्सी से नब्बे परसेंट बुखार जीवाणु से आता है। तो 80 से 90 परसेंट जो पशुओं की बीमारी है वो जीवाणु से संबंधित हैं। तो अब जीवाणु किससे मारोगे? एंटीबायोटिक से। आपको एंटीबायोटिक, इसीलिए आपको एंटीबायोटिक की जानकारी होनी चाहिए। अब तो जो जो केमिकल होता है, एंटीबायोटिक को केमिकल मान लेते हैं, केमिकल होता है, इसका नाम होता है एंटीबायोटिक। बहुत सरल भाषा में बताऊं तो, तो अब ये बैक्टीरिया यानी जीवाणु को ये मारती कैसे है? तो ये जीवाणु का बनना बंद, कुछ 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 एंटीबायोटिक होते जीवाणु का बनना बंद कर दें, आगे जीवाणु बनेगा ही नहीं। कुछ एंटीबायोटिक होते जीवाणु को मार देती हैं, जब मर जाएगा तो आगे कैसे बढ़ेगा। और एक क्या करती है, उसकी ग्रोथ ही नहीं होनी दोगी, जिंदा तो रहेगा लेकिन ग्रोथ नहीं होगी। तो दोनों में अंतर है। एक एंटीबायोटिक जीवाणु को मार देती है और दूसरी एंटीबायोटिक मारती नहीं है, उसको रोक देती है, तब भी धीमे धीमे बीमारी नहीं बढ़ेगी, ठीक है। बीमारी दोनों इस तरह से खत्म होनी है, ठीक है। अच्छा, अब अब जो एंटीबायोटिक है दो क्षेत्र बांटी, तो मतलब छोटे लेवल बता रहा हूं, बहुत बड़े ब्रॉड में नहीं बता रहा हूं, नहीं तो आप बुरी तरह कंफ्यूजन हो जाओगे। इतना ही ध्यान रखो, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक और नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक। ब्रॉड माने जो जीवाणु होता है, जीवाणु दो तरह का होता है, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव। जो बीमारियां होती है ग्राम पॉजिटिव नेगेटिव। तो जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है वो हमारी ग्राम नेगेटिव और ग्राम पॉजिटिव दोनों तरह के जीवाणु को मार देगी, तो ये हमारा अच्छा बनेगा। है जैसे नैरो एंटीबायोटिक है, वो केवल आपको बुखार ग्राम पॉजिटिव से आया या नेगेटिव से आया तो दोनों को नहीं मारेगी, एक को मारेगी तो बुखार नहीं उतरेगा। तो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक का प्रयोग हमें करना चाहिए।
ठीक है। अच्छा, अब नैरो स्पेक्ट्रम के बारे में बता दूं, ये आपने नाम सुना होगा डीसीआर एंटीबायोटिक, डीसीआर एंटीबायोटिक थी एक, डाइक्रिटिसिन पेनिसिलिन, ये नैरो एंटीबायोटिक थी, लेकिन पुराने जमाने की बहुत अच्छी एंटीबायोटिक थी, ठीक है। और एक टीबी में देते हैं स्ट्रेप्टोमाइसिन टेबलेट होती है, टीबी का छह महीने का कोर्स चलता है, उसमें भी ये होती है, ठीक। तो ब्रॉड स्पेक्ट्रम, ब्रॉड स्पेक्ट्रम आपको टेरामाइसिन है, एमोक्सिरम फोर्ट है, एक्सनल है, ये सारी एंटीबायोटिक उसमें आ जाती हैं। मैं एंटीबायोटिक के बारे में तीन से चार घंटे बता पाऊंगा तब भी ये पूरी नहीं हो पाएगा, इसीलिए मैं शॉर्ट में बता। आप एंटीबायोटिक के बिना इलाज सोच भी नहीं सकते। तो एंटीबायोटिक की आपको डोज आनी चाहिए, कम डोज कितनी होती है और एंटीबायोटिक हायर डोज क्या होती है, ठीक है। कहीं टेरामाइसिन तीस एम एल लगता है और टेरामाइसिन मैंने दो सौ एम एल तक भी लगता है हाई डोजेज में, ठीक है। ये इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए। साइड इफेक्ट क्या होते हैं एंटीबायोटिक के साइड इफेक्ट आते हैं, उल्टी करने लगेगा पशु, ठीक है, जैसे कुत्ते को लगाएंगे उल्टी करने लगेगा, पतले दस्त शुरू करने पड़ेगा, खाना बंद कर देता है। आपका पशु इलाज करने गए कुत्ते ने, जब पशु ने खाना ही बंद कर दिया तो कहते हैं सिर मुड़ाते ही ओले पड़ जाएंगे, एक तरह से वो वो भी नुकसानदायक है। कहीं पशु ज्ञावन, कुछ एंटीबायोटिक ज्ञावन में लगती हैं, कुछ नहीं लगती, कुछ एंटीबायोटिक बच्चों में लगती हैं, बड़ों में नहीं लगती, कुछ एंटीबायोटिक लिवर की बीमारी को बढ़ा देती हैं, कुछ एंटीबायोटिक किडनी की बीमारी को बढ़ा देती हैं, तो कुछ एंटीबायोटिक केवल खाज खुजली में लगती हैं। तो इसलिए एंटीबायोटिक का ज्ञान होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और कोई भी एंटीबायोटिक का इलाज आप करते हैं तो अपने नज़दीकी पशु चिकित्सा अधिकारी या आपके किसी पशु चिकित्सक की देख रेख में करें। Thank you, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you, धन्यवाद।